Hello everyone, welcome to my YouTube channel focus 4M। मैं इस वीडियो में UP NHM exam 2022 के लिए आप सभी को पता है एग्जाम डेट डिक्लेयर हो गई है और एडमिट कार्ड आ गए हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं इस वीडियो में सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके डोमेन नॉलेज से क्वेश्चन कराने वाला हूं। तो आप सभी को पता होगा एट्टी क्वेश्चन आपके डोमेन नॉलेज से आएंगे, ट्वेंटी क्वेश्चन आपके जैसे कि कंप्यूटर, जीके, जीएस, मैथमेटिक्स से आएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करना होगा एग्जाम से पहले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप भी प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देते जाएंगे जो स्क्रीन पर आएगा। पहला क्वेश्चन है, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? आपको बताना है मानव त्वचा का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। तो इसका राइट आंसर बताएंगे। इसका right answer dermatology, D option इसका करेक्ट आंसर है, ध्यान रखिएगा। डर्मेटोलॉजी के अंतर्गत मानव त्वचा की शाखा का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, अस्थियों का अध्ययन, अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? आपको सभी को बताना है अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन, ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत अस्थियों का अध्ययन किया जाता है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन किया जाता है तो किसके अंतर्गत किया जाता है? इसका राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन है हीमोलॉजी, बी ऑप्शन है इम्यूनोलॉजी, सी ऑप्शन है माइक्रोबायोलॉजी और डी ऑप्शन है पैथोलॉजी। तो राइट आंसर है इम्यूनोलॉजी के अंतर्गत जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन किया जाता है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। चौथा क्वेश्चन है, पैलियंटोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन है मस्तिष्क, बी ऑप्शन है पादप, सी ऑप्शन है प्राइमेट्स और डी ऑप्शन है जीवाश्म। तो जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है पैलियंटोलॉजी के अंतर्गत। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, कीड़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कीड़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं? राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन दे रखा है एंथ्रोपोलॉजी, बी ऑप्शन है एंटोमोलॉजी, सी ऑप्शन है ऑन्टोलॉजी और डी ऑप्शन है इक्थियोलॉजी। तो राइट आंसर इसका क्या है? कीड़ों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंटोमोलॉजी। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। इक्थियोलॉजी में मछलियों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। छठवां क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी बताने कौन सी है? पहला ऑप्शन है नाखून, बी ऑप्शन है जबड़े की, सी ऑप्शन है स्टेपिज और डी ऑप्शन है नाक। तो इसका राइट आंसर क्या है? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है स्टेपिज, जो कि कान में पाई जाती है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। और जबकि जबड़े की हड्डी सबसे मजबूत हड्डी होती है, तो इसे भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सातवां क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? राइट आंसर बताएंगे। तो इसका राइट आंसर है फीमर। फीमर हड्डी जांघ में पाई जाती है, तो ये डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी है फीमर। स्टेपिज कान की सबसे छोटी हड्डी होती है, जो मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी होती है। टीबिया हड्डी भी पैर में होती है, तो इसे भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन मानव के पैर की हड्डी नहीं है? आपको बताना है इसमें से चार हड्डी के नाम दे रखे हैं, इसमें से कौन सी मानव के पैर की हड्डी नहीं है? तो पहला ऑप्शन है टीबिया, ये पैर में होती है, फीमर भी पैर में होती है और यहाँ फिबुला भी पैर में होती है, लेकिन इस ह्यूमरस हड्डी का जो है तो ये हाथ में हाथ में होती है, जो कि बाहाँ के ऊपरी हिस्से में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नौवां क्वेश्चन है, ह्यूमरस हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो ह्यूमरस हड्डी कहाँ पाई जाती है? राइट आंसर बताएंगे। तो ये पाई जाती है ऊपरी भुजा में, ऊपरी भुजा में ह्यूमरस हड्डी पाई जाती है और फिबुला हड्डी पैर में होती है, जांघ की हड्डी भी पैर में होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, दसवां क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी कौन सी मतलब कैसी होती है? आपको बताना है मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी कैसी होती है, ये बताना है आपको। तो पहली पहला ऑप्शन दे रखा है खोखली होती है, बी ऑप्शन दे रखा है सरन सरंध्री होती है, सी ऑप्शन दे रखा ठोस होती है और डी ऑप्शन दे रखा कीलक होती है। तो राइट आंसर है खोखली होती है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी खोखली होती है, ध्यान रखिएगा, ये ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? राइट आंसर बताइए। तो पहला ऑप्शन है खोपड़ी में, बी ऑप्शन है टांग में, सी ऑप्शन है भुजा में और डी ऑप्शन है मुंह में। तो राइट आंसर है टांग में पाई जाती है टीबिया नाम का हड्डी। ह्यूमरस हड्डी भुजा के ऊपरी हिस्से में पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बारहवां क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन है मेरुदंड, बी ऑप्शन है जांघ की, सी ऑप्शन है रेवकुंज और डी ऑप्शन है भुजा की। तो राइट आंसर क्या इसका क्या है? जांघ की हड्डी, और जांघ की हड्डी उसका नाम क्या है? फीमर। फीमर हड्डी सबसे लंबी होती है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तेरहवां क्वेश्चन है, दांतों तथा दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व कौन से हैं? दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व कौन से हैं? पहला ऑप्शन है पोटेशियम कैल्शियम, दूसरा ऑप्शन दे रखा है कैल्शियम मैग्नीशियम, सी ऑप्शन दे रखा है कैल्शियम फास्फोरस। तो डी सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, कैल्शियम और फास्फोरस होते हैं मानव शरीर के दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व, ध्यान रखिएगा। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, चौदहवां क्वेश्चन है, राइट आंसर बताएंगे सभी लोग। वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां कमजोर क्यों हो जाती हैं? राइट आंसर बताएंगे, वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां कमजोर क्यों हो जाती हैं? तो पहला ऑप्शन दे रखा है आयोडीन की कमी से, बी ऑप्शन है लोहे की कमी से, सी ऑप्शन है कैल्शियम की कमी से और डी ऑप्शन दे रखा है कोबाल्ट की कमी से। तो राइट आंसर क्या है इसका? कैल्शियम की कमी से मानव शरीर की वृद्धावस्था में हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाता है, ध्यान रखिएगा।
पंद्रहवां क्वेश्चन है, अस्थि में कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में होता है? तो हड्डी में कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में होता है? राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन है कैल्शियम फॉस्फेट, तो इसका राइट आंसर कैल्शियम फॉस्फेट ही हो जाता है। ये ऑप्शन इसका राइट आंसर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सोलहवां क्वेश्चन है, अस्थियों एवं पेशियों को आपस में जोड़ता है। आपको बताना क्या चीज़ है जो अस्थियों एवं पेशियों को आपस में जोड़ता है? तो पहला ऑप्शन दे रखा है लिगामेंट, बी ऑप्शन है टेंडन, सी ऑप्शन है उपास्थि और डी ऑप्शन है एक नई छोटी पेशी। तो राइट आंसर है इसका टेंडन। टेंडम टेंडन क्या है? अस्थियों एवं पेशियों को आपस में जोड़ता है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो आपको बताना है मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं। पहला ऑप्शन है चार, बी ऑप्शन है बारह, सी ऑप्शन है बीस और डी ऑप्शन है बत्तीस। तो राइट आंसर इसका क्या है? बीस दांत ऐसे होते हैं जो मनुष्य के शरीर में जीवन काल में, पूरे जीवन काल में दो बार विकसित होते हैं। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अठारहवां क्वेश्चन है, मन मानव में मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? आप सभी को बताना मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है। पहला ऑप्शन है पेनक्रियाज में, बी ऑप्शन है बड़ी आंत में, सी ऑप्शन है छोटी आंत में और डी ऑप्शन है आमाशय में। तो राइट आंसर है इसका छोटी आंत में। मानव शरीर का पाचन का अधिकांश भाग छोटी आंत में संपन्न होता है। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन है, मनुष्य मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? आप सभी को बताना है मनुष्य के शरीर में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है। पहला ऑप्शन है मलाशय, मलाशय तो उत्सर्जन का कार्य करता है। बी ऑप्शन है आमाशय, सी ऑप्शन है मुख और डी ऑप्शन है पक्वाशय। तो राइट आंसर है मुख से, मुख से पाचन क्रिया प्रारंभ हो जाती है। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बीसवां क्वेश्चन है, मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? आप सभी को बताना मानव की पाचन नली, पाचन नली होती है जो वो कितने फीट लंबी होती है। राइट आंसर बताएंगे। तो ये ऑप्शन है सोलह फीट, बी ऑप्शन है अठारह फीट, सी ऑप्शन है बाईस फीट और डी ऑप्शन है बत्तीस फीट। तो राइट आंसर है इसका बत्तीस फीट लंबी होती है, ध्यान रखिएगा। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, मुख में मुख में स्टार्च का शर्करा, मुख में स्टार्च का, यहाँ पे लिखा है मुख में मंड तथा स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? आप सभी को बताना किसके द्वारा होता है। तो स्टार्च स्टार्च का पाचन किस में होता है? पहला ऑप्शन है एमाइलेज, बी ऑप्शन है टायलिन, सी ऑप्शन है पेप्सिन और डी ऑप्शन है आईपेज। राइट आंसर बताएंगे इसका। तो इसका राइट आंसर बताएंगे सभी लोग। पहला ऑप्शन दे रखा है एमाइलेज, बी ऑप्शन है टायलिन, सी ऑप्शन पेप्सिन और डी ऑप्शन है आईपेज। तो राइट आंसर इसका क्या है? मंड स्टार्च का पाचन शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? टायलिन के द्वारा। टायलिन एंजाइम है जिसके द्वारा मंड स्टार्च का पाचन होता है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बाईसवां क्वेश्चन है, पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है। आप सभी को बताना है पाचन तंत्र का हिस्सा कौन सा नहीं है। पहला ऑप्शन है यकृत, बी ऑप्शन है पित्ताशय, सी ऑप्शन है कॉर्निया, डी ऑप्शन है आंत। तो आप सभी को पता है यकृत, पित्ताशय, आंत ये तीनों का कार्य पाचन क्रिया से संबंधित है, लेकिन कॉर्निया आंख का भाग है, तो इसका right answer C option C option हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तेईसवां क्वेश्चन है, शरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं क्योंकि, शरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं क्योंकि, क्यों होते हैं आप आवश्यक, राइट आंसर बताएंगे। तो पहला ऑप्शन देखा ये शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, ये तो गलत है। ये तंत्रिका क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं, ये भी गलत है। ये शरीर के रचनात्मक भाग हैं, तो ध्यान रखिए ये भी गलत है। और ये जीव रासायनिक क्रिया के उत्प्रेरक हैं, तो ये रासायनिक क्रिया को उत्प्रेरक हैं, ध्यान रखिएगा। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चौबीसवां क्वेश्चन है, दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। दूध प्रोटीन को कौन सा एंजाइम पचाता है, राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन है पेप्सिन, बी ऑप्शन है ट्रिप्सिन, सी ऑप्शन है रेनिन और डी ऑप्शन है एरोप्सिन। तो राइट आंसर है इसका renin, right renin answer C option है इसका राइट आंसर हो जाता है। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है, रेनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीसवां क्वेश्चन है, अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं, इसका राइट आंसर पहले ही बता चुका हूँ, ये छोटी आंत द्वारा किए जाते हैं। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं, छोटी आंत से, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। और मनुष्य के शरीर में पाचन क्रिया कहाँ से स्टार्ट होती है, मुख से, मुंह से हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। छब्बीसवां क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? आप सभी को बताना है लार में कौन सा एंजाइम पाया पाया जाता है। पहला ऑप्शन है रेनिन, बी ऑप्शन है टैलिन, सी ऑप्शन है टेनिन और डी ऑप्शन है रेनिन। तो राइट आंसर इसका क्या है? तो इसका राइट आंसर है टैलिन। टैलिन पाया जाता है लार में, ध्यान रखिएगा। और दूध को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? रेनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्न में निम्नलिखित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? आप सभी को बताना पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्न में से किसकी खास आवश्यकता होती है? इसका राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन है हवा, बी ऑप्शन है पानी, सी ऑप्शन है एंजाइम और डी ऑप्शन है खनिज। तो एंजाइम की आवश्यकता होती है भोजन को पचाने के लिए, ध्यान रखिएगा। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, लार किसके पाचन में सहायक होती है? आप सभी को बताना लार किसके पाचन में सहायक होती है। ये ऑप्शन है स्टार्च, बी ऑप्शन है प्रोटीन, सी ऑप्शन है फाइबर और डी ऑप्शन है वसा। तो लार किसके पाचन में सहायक होती है? स्टार्च के पाचन में। ये ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतीसवां क्वेश्चन है, मानव के आमाशय में कौन सा अम्ल उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है? आप सभी को बताना है मानव के आमाशय में कौन सा अम्ल उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है। राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन है एसिटिक अम्ल, बी ऑप्शन है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सी ऑप्शन है मेथेनोइक अम्ल और डी ऑप्शन है सिट्रिक अम्ल। तो राइट आंसर इसका क्या है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है जो कि मानव शरीर के आमाशय में होता है और भोजन को पचाने में सहायता करता है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, ध्यान रखिएगा।
तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कोई भी वीडियो आती है तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करो, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमको मोटिवेट करता है आपको डेली वीडियो प्रोवाइड करने के लिए। और अगर आपने अभी तक हमारी सभी वीडियो नहीं देखी है तो एग्जाम से पहले देख लीजिएगा। सभी वीडियो आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है और कम समय में मैंने ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश की है, वो भी सिलेबस के अकॉर्डिंग। सभी वीडियो को एग्जाम से पहले देख लीजिएगा, रिवीजन करके जाइएगा। चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video.